पिछले साल जब बाबा, राजू और मैं शहर गए थे, तब साइरा की और मेरी दोस्ती हुई थी। वो बड़ी मुसीबत का वक्त था। पूरे गाउ में बुरा हाल था। हमारे पास न धान था, न पैसे। हमारा घर तूट गया था। जब दादी बिमार हो गई, तो बाबा ने कहा काम ढूंडे उन्हें शहर जाना पड़ेगा। ये तैह हुआ कि मैं और मेरा भाई राजू भी जाएंगे और अपनी बुवाजी के साथ रहेंगे। मैं सूचने लगी मा और दादी के बिना कैसा लगेगा। स्कूल शुरू हने तक लोटेंगे या नहीं। पर शहर देखने की उच्शुकता भी थी। राजू ये तस्वीरे देखो। देखो मिट्टू चिडिया घर। किसका सर। चिडिया घर। ओ चिडिया घर। वहाँ लेट चलो ना बाबा। नहीं राजू अभी नहीं बेटा। चलो यहां तो पहुँच गये। अब बस तुम्हारी बुवा का घर मिल जाए। मिट्टू राजू कहा गया। देखो मिट्टू टीवी। टीवी। राजू। आखिर हमें बुवा का घर मिल गया। हम बुवा के मकान मालिक से मिले। उसने बाबा को पहचान लिया। मेरी बेहन के घर का रस्ता बता देंगे। बड़ी महरबानी ही। वो लोग यहां नहीं रहते। क्या आपको पता नहीं। पर हम ने तो चुठी भेजी थी उन्हें। बता नहीं। पर हम। वो लोग तो चले गए। अफो। अब हम क्या करें। अब हम कहां रहेंगे बाबा। सुने। राजू को तमें रख लूँगी। मेरे बेटे को साथी मिल जाएगा। पर मीना। अरे हां। पास में ही कुछ लोग हैं जिन्हें कामवाली की जरूरत है। मीना वहां रह सकते। नहीं नहीं बिल्कुल नहीं। मैं ऐसा नहीं कर सकता। अगर यहां चीवी है तो रहे लूंगा मैं। बस कुछी दिनों की तो बात है। आखिरकार बाबा राजी हो गए। कौन। कामवाली लेके आया हूं। जरा छोटी दिखती है। पर चलेगी। मेरी बच्ची को बहुत काम तो नहीं करना पड़ेगा न। बहुत छोटी है भी। आप चिंदा मत कीजिया। आम ध्यान से रखेंगे। खाना कपड़ा सब मिलेगा। आराम से रहेगी। बस कुछी हफ़ते ही है यहां रहेगी। आहां कोई बात नहीं ठीक है। मीना, मैं जल्दी लोटूंगा। और तुम्हे ले जाऊंगा। चलो। हो गया न सब खीक ठक। चलते हैं। काफी रात हो चुकी है। जल्दी लोटूंगा। चलता हूं मीना। अच्छा राजू। हां तो मीना। घर का कामधाम तो जानती है न। क्यां। मीना। कौन बोला। छी तोता। मा हूं मिठू। बोलता भी है। निकाल बारे से निकाल बार। जा मिठू। बाबा और राजू के पास जा। चू। चू। हां तो लड़की जल्दी जल्दी हाथ चला। बहुत काम पड़ा है। उस रात मुझे लगा कि काम कभी खतम ही नहीं होगा। ये किसको जाई है। मुझे, मुझे, मुझे। शैतान बच्चे। ऐ लड़की जल्दी जल्दी जाड़ू लेया। हां। अरे देख रह गया एक। हां। मीना, कल सुबह जल्दी उठके नलके से पानी लेया आना। ठक गई मैं तो। तुम सारा के साथ वाले खर में काम पर लगी हो ना। सारा, नाम क्या है तुम्हारा, मीरा नाम। मीना, चल्दी चल्दी हाथ चला। मैं चल्ती हूँ। सुन मीना, हम लोग चिडिया घर जा रहे हैं, जरा देर से लोटेंगे। ठीक है। चिडिया घर चलते हैं बच्चों। चिडिया घर, चिडिया घर। मिठ्धू। मिठ्धू, मिठ्धू। मीना, क्या है ये चिठ्धी। राजू, चिठ्धी। ओ, राजू, कैसा है वो। मीना, मैं काम करकर के ठक गया हूँ। मैंने कभी भी इतना काम नहीं किया। मुझे घर जाना है, राजू। बेचारा, राजू। मुझे भी घर जाना है। मुझे भी। बाबा देखो देखो मेरे बाबा ने चीलिया घर से क्या दिल्वाया तोता बहुत प्यारा है हाथ पार लेगा न हाँ मिठ्थू राजू को ये चिठ्थी दे देना मुझे पानी भर कर लाना है मीना बुडिया कैसी है? बहुत सताती है क्या? हाँ बहुत ज्यादा तुमसे पहले वाली लड़की तो भाग गई थी अगर मुझे अच्छा काम मिले तो मैं भी भाग जाओ वो लोग मुझे कभी-कभी माटते भी है मुझे तो घर में बंद करके चले जाते है मैंने अपने घरवालों को दो साल से नहीं देखा मुझे अपने घर जाना है क्या यहां एक भी अच्छी मालकिन नहीं साहरा यह ना नसीब वाली है उसकी मालकिन बहुत अच्छी है साहरा से मिलने का बहुत मन हो रहा था मिना ओ बेवकोफ लड़की उपर से खुदर होती है कौन देगा पैसे मेरी प्लेट के बता कौन है चैन की सांस भी नहीं लेने देते क्या है जी नमस्ते ओ आप मैं मीना से मिलने आया हूँ मीना से? अच्छा नहीं मगर वो तो अभी अभी बाजार गई है मैं कुछ देर यहां रुक जाता हूँ रुक नहीं नहीं वो पर देर से लोटेगी वो वो ठीक तो है ना? हाँ बिल्कुल फर्स्ट क्लास पर मैं आप चिंता न करें ठीक है मैं मैं फिर आऊंगा कोई जल्दी नहीं है उसे कहना कि मुझे काम मिल गया है चिंता नहीं बताओं कि नहीं मीना बस अब रो मत फ्लेट ही तो टूटी है ए वो मेरा है दद कुछ समझ में नहीं आ रहा अरे ये तो मुझे आता है पिछली साल सीखा था मैं बताओं तुम्हें पप्पू तुम्हें आता है बिलकुल वह वह अब पप्पू मेरा दोस्त बन गया था कभी कभी वो मेरे काम में भी हाट बटाता था गल्टी गल्टी ए मिठ्धू सुनो तो सही काम करने वाले बच्चों के लिए स्कूल लिखाई पढ़ाई और गणित के लिए खास दोपहर का वक्त सिलाई टाइपिंग हिसाब किताब वगेरा भी सिखाते हैं मिठ्धू ये तो बहुत अच्छी खबर है लड़कियों को भी बताना चाहिए मिठ्धू कुछ सुना तुमने तुम कौन हो रेश्मा कहा है वो तो गई तुम साहरा हो हाँ और तुम मैं मीना हूं और ये है मिठ्धू मिठ्धू तुम कब आई आज शाम को दो मिनट में हमारी गहरी दोस्ती हो गई साहरा ने मुझे पताया कि आप वो बहुत अच्छे लोगों के यहां काम करती है पगार भी अच्छी है और कुछ आराम भी मिलता है औरों की तरह नहीं है पर वो इसी तरह अपनी जिंदकी बिताना नहीं चाहती हम देर रात तक बाते करते रहे मीना साहरा तुम कैसी हो ये देख क्या खास कूल के बारे में है शाहिद तुम्हारे काम आए मुझे पढ़ना नहीं आता मीना क्या है ये मैने उन सब को पढ़कर सुनाया सब पढ़ना चाहती थी पर नों ने कहा कि उनकी मालकिन कभी राजी नहीं होंगी सिर्फ साहरा ने कहा कि वो अपनी मालकिन से पूछेगी भली ऑरत है वो अरे, बिचारी लड़की, ये कोई काम करने की उमर है, कौन, मीना, तुम, बुआ, आप आ गई, मीना, इसने मेरा तोटा चुरा लिया, वापस कर दे, फॉरन, मैंने इसका तोटा नहीं लिया, चुल, लिया, लिया, वापस कर जल्दी, जल्दी, ये रहा तोटा, पलंग के न खुश, बती जी पर चल्दा क्यों रही है, बती जी, मीना, आपकी बती जी, अरे, बड़ी प्यारी बच्ची है, लेकिन मीना, तुम यहां क्या कर रही हो, सब बताती हूं, बुआ जी, मैंने बुआ जी को सब कुछ बताया, बुआ ने कहां, मुझे इस तरह काम पर नहीं लगाना चाहिए था, तुम अबे बहुत छोटी हो, बस, बहुत हो गया, क्या आप जानती नहीं, कि बच्चों से काम कर वा है, मगर वो बड़ी महंदी लड़की है, मैंने तो, बस, बहुत हो गया, मीना मेरे साथ रहेगी, चलो साइरा, याद है, जब बाबा को पता चला कि हम पर क्या पी थी, तो वो कितने परिशान हुए थे, उन्होंने कहा, कभी हमें इस तरह काम पर नहीं लगाएंगे, बच्चों को स्कूल जाना चाहिए, क्या पता, साइरा कभी स्कूल चाह सकी या नहीं, तुम्हारे जाने के बाद तुम्हारी बुआजी वो स्कूल देख आई, उन्हें स्कूल पसंद आया, पर वो मुझे अकेले भेजने से डरती थी, उन्होंने पडोसियों से दूसरी लड़कियों को भी भेजने की बात की, पर कोई नहीं माना, फिर उन्होंने स्कूल वालों को उन्हों से बात करने को कहा, आखिर कुछ लोग मान गए, अब आईशा, गुलाब, मुन्नी और मैं हम सब एक साथ मिलकर स्कूल जाते हैं, अच्छा लगता है, मैं कितना कुछ सीख रही हूं, मैंने ये चिट्टी खु ये वहनुलब